ओके चलें जी स्टार्ट करें 1.21 से, ठीक है। सबसे पहला आज सवाल हम कर रहे हैं, मतलब ट्वेंटी फर्स्ट सवाल है इसका, आज का पहला है, ठीक है। 1.21 इसको हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Which of the following statements concerning the receivable ledger control account is incorrect, ठीक है। मतलब कि ये सवाल तो रिसीवेबल कंट्रोल अकाउंट वाले चैप्टर से, लेकिन कंट्रोल अकाउंट हमने किया नहीं, सिर्फ एक सवाल है, बेसिक से सवाल है आपको, क्योंकि आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है पहले, तो मैं आपको इसमें गाइड कर दूंगा क्या चीज़ हमने देखनी है। यहाँ पे वो कह रहे हैं कि कौन सा जो इसमें स्टेटमेंट है गलत है, इनकरेक्ट है, ठीक है। वन बाय वन पढ़ लेते हैं इसको। It helps to ensure that all transaction with customer have been correctly recorded, ठीक है। बाकी पहले सारे पढ़ लेते हैं, फिर देखते हैं कौन सा इसके साथ मैच कर रहा है। It makes the detection of errors easier, ये तो सही कह रहा है बिल्कुल, हमने इनकरेक्ट आइडेंटिफाई करनी है ना, गलत वाली, तो ये तो करेक्ट है, क्योंकि जब हम पढ़ेंगे कंट्रोल अकाउंट, आपने पहले भी देखा होगा कि कंट्रोल अकाउंट से गलतियां पकड़ना बहुत ईजी हो जाता है, ठीक है। सी पढ़ते हैं, it helps reduce the chance of a fraud in relation to transactions between business and its customers, ठीक है। ये भी आई थिंक कुछ हद तक होता है, क्योंकि मिस्टेक्स अगर कम हो रही हैं तो इसका ये भी मतलब है कि जो फ्रॉड का चांस है वो भी कम हो रहा है, सही है। It ensures that errors can not occur in relation to transactions between the business and its customers, ठीक है। मतलब यहाँ पे वो कहना चाह रहे हैं कि जो एरर्स हैं आपके can not occur in relation to transactions between business and its customers. तो ए और डी में मुझे थोड़ी सी कंफ्यूजन है, ए पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है फिर से। It helps to ensure that all transaction with customers have been correctly recorded, ठीक है। अब इसका भी मैं कुछ कंफर्म नहीं कह सकता, मुझे लगता है इसका आंसर जो है ना ए है। मैं एक दफ़ा इसका चेक कर लेता हूँ आंसर क्या है। मोस्ट प्रॉब्ली ए जो है ना मुझे लग रहा है, जस्ट मुझे दो मिनट दें। वन पॉइंट टू वन, अच्छा जी आंसर है इसके ये है, जस्ट वन मिनट यार। अच्छा वन पॉइंट टू वन इसका जो सही ऑप्शन है, अच्छा वो डी ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से पढ़ लेते हैं क्या रीज़न वो दे रहे हैं, ठीक है। अब ये देखें, यहाँ से पढ़ते हैं, no system can ever be completely foolproof and guarantee that errors can not occur. बिल्कुल सही कह रहे हैं कि कोई भी ऐसा सिस्टम हो दुनिया में, कोई भी ऐसा सिस्टम है जो वो हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं दे सकता कि आपका जो फ्रॉड का चांसेस हैं ज़ीरो हो जाएंगे। अब जो ए ऑप्शन हम कह रहे थे उसका क्या ये देखें रीजन दे रहे हैं, control account can be reconciled to receivable ledger and thus prove the completeness of processing. तो कंप्लीट तो एक तरह से हो जाती है चीज़ें, ठीक है। तो करेक्टली रिकॉर्डेड का तो कोई इशू नहीं है, सिर्फ वो जो गलत कह रहे हैं ना, ए ऑप्शन भी सही है। गलत कौन सी है, it ensures that errors can not occur in relation to transaction. Error still हो सकते हैं, चाहे वो कंट्रोल अकाउंट रिकंसिलिएशन हो, कितना भी अच्छा सिस्टम हो, एरर्स उसमें स्टिल हो सकते हैं, ठीक है। तो I think इसका जो डी ऑप्शन है वो इनकरेक्ट है और यही इसका सही ऑप्शन है, क्योंकि इनकरेक्ट उन्होंने यहाँ पे पूछा था, ठीक है, सही है। तो इस तरह के थियोरेटिकल सवाल भी आपको आ सकते हैं, इनके लिए भी आपने इंशाल्लाह प्रिपेयर्ड रहना है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है जी आपको?
जी सर।
ओके, अब 1.22 देखते हैं नेक्स्ट वाला। A sales tax registered business sells goods, uh, 1200 plus 240 sales tax. अब ये सेल्स टैक्स वाला टॉपिक आ गया, ठीक है, सेल्स टैक्स वाला chapter. In and purchases goods costing 200 plus sales tax 40। अच्छा, 40 भी अलग से सेल्स टैक्स दिया हुआ है इसने, ठीक है। अच्छा, uh, assuming these are only transaction in sales tax period and that input tax is fully recoverable, how much sales tax is due or payable from the government? तो इसमें मैंने आपको क्या बताया था कि हम लोगों ने एक सेल्स टैक्स अकाउंट बनाना होता है, ठीक है। तो अकाउंट यहाँ बना लेते हैं, बहुत सिंपल है। इसकी बाय the way Wasim आपको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, ठीक है, सेल्स टैक्स वाला चैप्टर जो था। अब ये देखें सेल्स टैक्स का अकाउंट मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, सेल्स टैक्स, ठीक है। अब सेल्स टैक्स बेसिकली हमने क्या पढ़ा था, लाइबिलिटी होती है, सही है। तो लाइबिलिटी में हम जो इंक्रीज है वो कहाँ लिख रहे होते हैं, क्रेडिट साइड पे, डिक्रीज हम कहाँ लिख रहे होते हैं, डेबिट साइड पे, ठीक है। अब मुझे नहीं लगता यहाँ पे कोई ओपनिंग बैलेंस है, देख लेते हैं, नहीं कोई ओपनिंग नहीं है। सिंपली हमने इनपुट्स लिखने और आउटपुट लिखने हैं। इनपुट टैक्स कहाँ पे आता है, डेबिट साइड पे। आउटपुट टैक्स कहाँ पे आता है, क्रेडिट साइड पे, ठीक है। अब पहले कैलकुलेट करते हैं। अच्छी बात यहाँ पे ये है कि पहले से हमें गिवन है, कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, सही है। अब ये देखें लिखा हुआ है 1200 प्लस 240 सेल्स टैक्स। तो आपको मैंने एक वर्ड याद है, आपको बताया था कि जब भी एक्सक्लूसिव अमाउंट लिखी होगी तो वहाँ पे या तो नेट अमाउंट लिखा होगा या प्लस टैक्स लिखा होगा या लिस्ट प्राइस लिखा होगा, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो 240 जो है वो आ जाएगा यहाँ पे, इनपुट है या आउटपुट है देख लेते हैं, सेल्स गुड्स है ना, तो आउटपुट होगा ये, क्योंकि आउटपुट टैक्स जो है सेल्स पे लगता है, ठीक है। अब इनपुट का कितना है, 200 प्लस सेल्स टैक्स ऑफ 40, तो सिर्फ 40 यहाँ पे सेल्स टैक्स है, 40 हो गया, ठीक है। तो अब देखें 240 बाहर जा रहे हैं, 40 हमारे पास वापस अंदर आ रहे हैं, तो इसका मतलब इसका क्लोजिंग क्या बन जाएगा, 200 डॉलर्स इसका क्लोजिंग बैलेंस बन जाएगा। हमने क्या किया, बेसिकली बस अकाउंट को बैलेंस कर लिया, ठीक है, जैसे हम नॉर्मली बैलेंस करते हैं। और ये बैलेंस स्टिल क्या बन रहा है, पेएबल। पेएबल क्यों बन रहे हैं, क्योंकि 240 स्टिल हमने बाहर पे करने थे, उसमें से हमें 40 मिल भी जाएंगे थोड़े से, तो 200 स्टिल ऐसे बैलेंस होंगे जो हम आउटफ्लो कर लेंगे, पे करेंगे अभी स्टिल, ठीक है। तो इसका मतलब इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, पेएबल 200 डॉलर्स, ठीक है, सही है।
अच्छा ये वसीम आई थिंक दूसरे अकाउंट से आ गए। वसीम आपको यहाँ से ये चीज़ें क्लियर नहीं हो रही? आवाज़ नहीं आ रही आपको? अच्छा तो अब्दुल्ला यहाँ तक आपको क्लियर है? ये हमने देख लिया पेबल है 200 कि 240 स्टिल हमारा बाहर जाने वाला था और 40 इनसाइड आने वाला था, तो स्टिल 200 ऐसा है जो हमें पेबल होगा, ठीक है।
जी सर क्लियर है।
अच्छा अब 1.23 देखते हैं अगला वाला यहाँ से, ठीक है। Which of the following statements is correct, ठीक है। अब सबसे पहली, output tax charge to a customer is debited to the sales tax account. ये डेबिट तो नहीं होता, ये तो क्रेडिट होता है, तो ये तो गलत है, ठीक है। A machine is purchase for 200 plus sales tax of 40, ठीक है, 200 की मशीन था, 40 की इसमें सेल्स टैक्स था। The machinery account is debited with 200, sales tax account is debited with 40, the sales tax is irrecoverable, ठीक है। तो ये भी स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। क्यों गलत है मैं आपको बताता हूँ। देखें जो हम सेल्स टैक्स की एंट्री करते हैं ना, जो इन यहाँ पे इनपुट टैक्स की बात हो रही है ना, क्योंकि परचेज हो रही है, ठीक है, तो उसने क्या किया होगा, डेबिट इनपुट टैक्स किया होगा, कितने से, 40 से, अलग से। अब देखें जो सेल्स टैक्स की एंट्री, ये पॉइंट आप हमेशा याद रखें, सेल्स टैक्स की अलग से एंट्री तभी रिकॉर्ड होती है, तभी रिकॉर्ड होती है जब दोनों पार्टीज रजिस्टर्ड हों। रजिस्टर्ड का मतलब कि फॉर एग्जांपल मैं जो है अब्दुल्ला से कोई चीज़ बाय करता हूँ, ठीक है, अब मुझे क्या इसकी शर्त है कि मुझे जो टैक्स है वो वापस रिक्लेम होगा, उसकी शर्त ये है कि मैं भी रजिस्टर्ड होना चाहिए और अब्दुल्ला भी रजिस्टर्ड होने चाहिए, ठीक है, तभी जाके मैं गवर्नमेंट से कहूँगा कि मैंने अब्दुल्ला से परचेज की थी, आप काइंडली मुझे इसका टैक्स वापस कर दें, रिफंड कर दें, ठीक है। लेकिन यहाँ पे तो वो उसने बता दी कि सेल्स टैक्स इरिकवरेबल है, दूसरे लफ्ज़ों में, अ, सेल्स टैक्स रजिस्टर्ड नहीं है वो बंदा, तो वो इनपुट तो क्लेम नहीं कर सकेगा, वापस देगा वो हर चीज़ में, परचेज में पे करेगा, लेकिन क्योंकि वो वापस रिक्लेम नहीं कर सकेगा, that means उसको ये एंट्री बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो सिंपली क्या कर सकता है, डेबिट मशीन 240, क्रेडिट कैश 240, उसको हमेशा ग्रॉस अमाउंट से रिकॉर्डिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। तो सेल्स टैक्स की जो एंट्रीज होती हैं उसको रिकॉर्ड करने के लिए डेबिट इनपुट क्रेडिट आउटपुट, इसको रिकॉर्ड करने के लिए शर्त ये होती है कि दोनों पार्टीज जो है रजिस्टर्ड होनी चाहिए, ताकि रिक्लेम के वक्त भी ये चीज़ काम आए, वरना तो कोई फ़ायदा ही नहीं है रिकॉर्ड करने का। तो ये भी स्टेटमेंट गलत है यहाँ पे, ठीक है, इसकी लॉजिक मैंने आपको दे दिया। If sales tax account has debit balance at the end of the sales tax quarter, the balance is recoverable from the government.
sir आपकी आवाज़ ग्लिच कर रही है।
अ, जी फिर से बताएं।
सर आपकी आवाज़ काफ़ी ग्लिच कर रही है।
अच्छा मेरा तो आई थिंक ठीक है यहाँ से इंटरनेट कनेक्शन, काइंडली चेक करें आपकी साइड से इशू तो नहीं है।
Okay sir.
ठीक है सर आप कंटिन्यू करें।
ओके, अभी सही है आवाज़ मेरी? अभी बेहतर है?
अभी सही हो गया।
ओके ओके ओके, ठीक है। चलें, कभी भी स्टक हुई तो मुझे बता दीजिएगा, ठीक है। अब देखें यहाँ पे वो कह रहे हैं कि अगर सेल्स टैक्स अकाउंट का डेबिट बैलेंस हो at the end of sales tax quarter, balance is recoverable from the government, ठीक है। अब डेबिट बैलेंस का क्या मतलब है, ये देखें, ये हमारा टी अकाउंट बना, ठीक है, और डेबिट बैलेंस का मतलब है कि हमारा यहाँ पे आया बैलेंस, ठीक है, क्रेडिट साइड पे, लेकिन जब नया टी अकाउंट बनेगा उसमें यह डेबिट पे आ रहा होगा, इसको हम डेबिट बैलेंस कहते हैं। याद है मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि जो फाइनल इफेक्ट होता है उसको हमने बताना होता है यहाँ, तो उसी को हम क्रेडिट बैलेंस या डेबिट बैलेंस कहते हैं। तो इसका फाइनल इफेक्ट क्या है, नेक्स्ट ईयर का ओपनिंग बैलेंस, ठीक है। तो ये देखें ओपनिंग बैलेंस ये डेबिट पे आ रहा है, डेबिट पे जो भी ओपनिंग बैलेंस आता है वो रिकवरेबल ही होता है एक तरह से। बट डी भी देख लेते हैं ताकि कंफर्म हो जाए। The sales figure in the statement of profit or loss of a sales tax registered business includes sales tax? नहीं, नेवर नेवर, कभी इसमें सेल्स टैक्स नहीं आता, क्योंकि आपको याद है जब मैं सेल्स टैक्स करवा रहा था मैंने आपको बताया था कि सेल्स और परचेजेस में नेट अमाउंट आती है, रिसीवेबल पेबल में ग्रॉस अमाउंट आती है, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि हमारा क्लियर होगी चीज़ कि ऑप्शन सी ही इसके अंदर करेक्ट है, बाकी तीनों इसमें रॉन्ग है, ए बी और डी ये तीनों रॉन्ग है, ठीक है, सही है, ये इसका यहाँ पे मीनिंग है। अब देखें जो डेबिट बैलेंस है ये इसीलिए यहाँ पे आ रहा है क्योंकि ये एसेट है ना हमारा, रिसीवेबल है, और एसेट का हमेशा ओपनिंग बैलेंस डेबिट पे आता है, इसीलिए इसको डेबिट बैलेंस कहा जाता है, ठीक है, सही है, ये इसकी एक्सप्लेनेशन है। क्लियर जी आपको यहाँ तक?
जी सर क्लियर है।
ओके, अब 1.24 पे चलते हैं, ये देखते हैं। Accounts are classified according to the nature of the transactions which are recorded in them, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे कह रहे हैं accounts are classified according to nature of transaction, मतलब कि एसेट का अलग अकाउंट होएगा, एक्सपेंस का अलग अकाउंट होएगा, लाइबिलिटी का अलग होगा, सेल्स का अलग होगा, ठीक है। Which of the following classifications is incorrect, यहाँ पे हमने बताना है कि कौन सा यहाँ पे गलत बताया है, ठीक है। Insurance is recorded in a general ledger account, ठीक है, तो ये तो आई थिंक सही है क्योंकि देखें जनरल लेजर जो होता है ना बेसिकली वो टी अकाउंट को कहते हैं, सिंपल, ठीक है, तो ये तो होती है टी अकाउंट में record. Rent received are recorded in general ledger, ये भी सही कह रहा है एक तरह से। अब ये देखते हैं sales, sales transaction with individual customers are recorded in a personal ledger. अब मैं आपको ना इन दोनों के बीच में फ़र्क बताता हूँ। एक होता है हमारे पास जनरल लेजर जिसको हम नॉर्मल टी अकाउंट कहते हैं, ठीक है, इसको आप टी अकाउंट समझ सकते हैं, ठीक है। लेकिन दूसरा जो है हमारे पास वो है पर्सनल लेजर।
ठीक है, अब पर्सनल लेजर में क्या होता है, एक तरह से आप इसको कह सकते हैं कि एक तरह से इंडिविजुअल अकाउंट्स हैं। जैसे याद है हमने दो वर्ड्स पढ़े थे, एक मेमोरेंडम अकाउंट था, एक टोटल अकाउंट था, राइट, ऐसे ही है। आप इसको फर्दर, अ, पढ़ लेंगे उसके अंदर क्या कहते हैं, कंट्रोल अकाउंट के अंदर, ठीक है। तो एक मेमोरेंडम अकाउंट होते हैं, एक, अ, टोटल अकाउंट्स होते हैं। टोटल अकाउंट को कंट्रोल अकाउंट कहते हैं, मेमोरेंडम अकाउंट को इंडिविजुअल कहते हैं। तो इसको हम एक तरह से, इसको हम मेमोरेंडम कह सकते हैं, मेमोरेंडम, क्योंकि ये पर्सनल है, इसमें हर किसी की अपनी अपनी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड होंगी, ठीक है। अच्छा, वसीम फिर से आ गए क्लास में, आई डोंट नो क्या हो रहा है, डिसकनेक्शन हो रही हैं काफ़ी इनकी। चलिए पूछते हैं क्या इशू है। अच्छा, अ, अब देखते हैं नेक्स्ट यहाँ पे क्या है। आप काइंडली जो माइक है म्यूट कर दें, वो शोर आते हैं पीछे से। जब भी आपका क्वेश्चन हो आप अनम्यूट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। ओके, थैंक यू। अब आगे चलते हैं। अ, देखें पर्सनल लेजर जो है वो मेमोरेंडम है, जनरल लेजर टी अकाउंट है, इसको हम इस तरह कह सकते हैं, नॉर्मल जो टी अकाउंट्स होते हैं। यहाँ पे जो मुझे गलत वाली लग रही है ना, ऑप्शन डी है, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है control accounts are kept in personal ledgers, ठीक है। अब कंट्रोल अकाउंट्स का चैप्टर अभी तक हमने पढ़ा नहीं है, लेकिन होता ही है कि कंट्रोल अकाउंट्स में हम दो चीज़ें देख रहे होते हैं। एक टोटल अकाउंट्स को, जहाँ टोटल सेल्स रिकॉर्ड हो रही होती हैं, total cash receive, total opening balance, total closing balance, और एक साइड पे इंडिविजुअल कस्टमर के बहुत सारे टी अकाउंट्स बने होते हैं। तो पर्सनल लेजर यहाँ पे हम किसको कह रहे हैं, जो इंडिविजुअल कस्टमर के टी अकाउंट है, ठीक है। जैसे लेट से पांच कस्टमर्स हैं मेरे, mister A, mister B, mister C, mister D और मिस्टर ई। इन पांचों के टोटल जो है वो कंट्रोल में आ रहे होंगे, कंट्रोल अकाउंट में, जनरल लेजर में, और इनके जो इंडिविजुअल हैं वो पर्सनल लेजर में जा रहे होंगे। लेकिन कंट्रोल अकाउंट तो टोटल अकाउंट होता है, ये पर्सनल लेजर में तो नहीं आएगा, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन जो है ऑप्शन डी ही लग रहा है मुझे, क्योंकि यही इनकरेक्ट है, बाकी सारे सही हैं, ठीक है। यहाँ पे इसने एक तरह से मकसद भी बता दिया पर्सनल लेजर का। ऑप्शन सी आप फिर से देख सकते हैं, sale transaction with individual customers are recorded in personal ledger, ठीक है। तो इंडिविजुअल जो कस्टमर्स के बैलेंस होते हैं वो पर्सनल लेजर में रिकॉर्ड होते हैं, ठीक है, सही है। ओके, अब 1.25 देखते हैं। इसने I don't know why further chapters के क्वेश्चंस पहले क्यों, अ, लिख दिए हैं, बट चलें इसको भी कर लेते हैं, नो इशू। अच्छा, which of the following statements explains the term memorandum account. ये मैंने अभी अभी आपको बताया कि इंडिविजुअल अकाउंट्स को हम क्या कहते हैं, मेमोरेंडम। इसमें इंडिविजुअल बैलेंसेज होते हैं, यहाँ मैं लिख भी देता हूँ। मेमोरेंडम को हम क्या कहते हैं, इंडिविजुअल अकाउंट्स। अब यहाँ से पढ़ते हैं, one use for correction of errors, नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है, ठीक है। One used to record transaction between business and its proprietors, ऐसा भी आई डोंट थिंक कुछ है, ठीक है। सी देख लेते हैं, an account used to record information which does not form part of double entry system, ये मुझे लग रहा है, बट डी ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं। An account used to summarise transactions before they are posted to the ledger, नहीं ऐसा तो नहीं है, ठीक है, ऑप्शन डी नहीं है क्योंकि ये समराइजेशन के काम नहीं आता। समराइजेशन के लिए क्या काम आता है? कंट्रोल अकाउंट, क्योंकि उसमें समराइज होकर सारे टोटल्स दिखा रहा होता है, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में लेजर में भी तो टोटल ही जाते हैं। सही है, तो इसका जो मोस्ट प्रॉब्ली आंसर मुझे लग रहा है वो ऑप्शन सी है। ऑप्शन सी क्यों है? क्योंकि ये एक चीज़ हम कंट्रोल अकाउंट में भी देखेंगे, पता नहीं इसने यहाँ क्यों ऐड कर दिया क्वेश्चन। मेमोरेंडम अकाउंट जो है ना, वो एक चीज़ आप बेशक अपने नोट्स आप बना रहे हैं तो वहाँ एंटर कर लें। मेमोरेंडम अकाउंट जो है वो डबल एंट्री का पार्ट नहीं है। एक second, is not part of double entry, ठीक है, डबल एंट्री का पार्ट नहीं है मेमोरेंडम अकाउंट। बट यस, जो जनरल लेजर है जिसको हम नॉर्मल टी अकाउंट कहते हैं, जैसे कंट्रोल अकाउंट हो गया, ये हमारी डबल एंट्री का पार्ट है। इंडिविजुअल अकाउंट हम क्यों बनाते हैं? अपनी आसानी के लिए। यहाँ मैं लिख भी देता हूँ आसानी, अपनी आसानी के लिए हम बनाते हैं ताकि इंडिविजुअल कस्टमर्स का भी हमारे पास ट्रैक रहे। ओके, सही है, तो इसका ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है।
Yes sir.
ओके, अब आगे देखते हैं, वन पॉइंट टू सिक्स देखते हैं। ये भी आई थिंक डबल एंट्री का सवाल है, देख लेते हैं। A machine cost five thousand is bought on credit. अब ये उधार पे इसने खरीदी है, इसकी कॉस्ट कितनी है? पाँच हज़ार। तो यहाँ पे एक लाइबिलिटी कौन सी क्रिएट हो रही होगी? पेएबल के नाम से, क्योंकि उधार पे उसने खरीदी है। ठीक है, subsequently one thousand of the debt is paid by cheque. Subsequently का मतलब कुछ देर बाद या कुछ दिनों बाद उसने जो वन थाउजेंड का जो उधार है वो क्लियर कर दिया, किसके थ्रू? चेक के थ्रू। ठीक है, तो which of the following correctly records the transactions. अब देखें इस पॉइंट पे दो एंट्रीज रिकॉर्ड होंगी। पहली तो एंट्री यही होगी कि हमने मशीन परचेज की है, तो डेबिट मशीन, क्रेडिट हम क्या करेंगे? पेबल। ठीक है, अभी मैंने मशीन परचेज किया, कोई कैश पे नहीं किया, ये अमाउंट इसकी कितनी है? कॉस्ट जो इसकी है पाँच हज़ार और पाँच हज़ार। अब जब मैं पहली रीपेमेंट करूंगा उधार की, तो मैं क्या करूंगा? पेबल को कितने से रिड्यूस करूंगा? हज़ार से, क्योंकि उसने कहा है कि हज़ार की पेमेंट उसने कब की है? चेक से की है। ठीक है, one thousand of the debt is paid by cheque. तो पहले तो मैं सिर्फ एक हज़ार का पेबल कम करूंगा और कैश को मैं यहाँ पे क्रेडिट कर दूंगा, क्योंकि या फिर बैंक को क्रेडिट कर दूंगा क्योंकि चेक से पे हो रहा है ना, क्रेडिट बैंक, एक ही बात है दोनों। ठीक है, तो क्रेडिट हो गया बैंक। तो ये हमारी चार एंट्रीज यहाँ पे बननी चाहिए। अब देखें कैसे बनेगी। डेबिट पेबल पाँच हज़ार, क्रेडिट मशीन नहीं है तो उल्टा हो गया। ठीक है, डेबिट पेबल क्रेडिट मशीन नहीं, ये दोनों तो है ही नहीं, ए और बी। डेबिट मशीन पाँच हज़ार बिल्कुल सही है, क्रेडिट पेबल पाँच हज़ार, डेबिट बैंक एक हज़ार। देखें बैंक में पैसे आ तो नहीं रहे, बैंक से जा रहे हैं ना, तो ऑप्शन सी भी नहीं हो सकता। तो सिर्फ हमारे पास ऑप्शन डी बचा है, डेबिट मशीन पाँच हज़ार, क्रेडिट पेबल पाँच हज़ार, ये पहली एंट्री होगी। ठीक है, अब दूसरी देखें, डेबिट पेबल एक हज़ार, एक हज़ार से पेबल रिड्यूस किए और एक हज़ार से बैंक भी रिड्यूस कर दिया, तो ये सेकंड एंट्री बन गई। ठीक है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे इसका करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, सही है।
ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं 1.27, the total of discount allowed column in a cash book is assume a control account is kept. अब आपको याद है डिस्काउंट अलाउड किसमें दिया जाता था? सेल्स में दिया जाता था, क्योंकि अगर हम शॉपकीपर होंगे, अगर हम दुकानदार होंगे, हम कोई चीज़ सेल कर रहे होंगे तब हम अलाउ करेंगे, राइट। और डिस्काउंट रिसीव्ड कब मिलता था? जब हम परचेज कर रहे होंगे एज अ कस्टमर, ठीक है। तो ये किस कैश बुक में रिकॉर्ड होता है देख लेते हैं। Credited to discount allowed debit to sale, नहीं, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, ये तो उल्टा कर दिया इसने, सेल तो कभी डेबिट होती ही नहीं है दुनिया में, ठीक है। Debited to sale and credited to cash, नहीं, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। सी देखते हैं, debited to discount allowed, yes बिल्कुल ये क्योंकि खर्चा है तो खर्चा हमेशा बढ़ते हुए डेबिट होता है, ठीक है। तो debit to discount allowed and credit to receivable ledger control account, yes यही इसकी सही ऑप्शन है, ऑप्शन सी। क्योंकि देखिए हम क्या कर रहे हैं, हम लोग डेबिट कर रहे हैं डिस्काउंट अलाउड को क्योंकि खर्चा है, और ये किस चीज़ को रिड्यूस कर रहे हैं? रिसीवेबल को। क्योंकि अब हम देखें, हम एज ए सेलर सोचें, मैं कोई चीज़ बेच रहा हूँ तो अब मुझे कस्टमर से पहले हज़ार मिलने थे, अब नौ सौ मिलेंगे, सौ का डिस्काउंट मैंने दे दिया, ठीक है। तो इसका मतलब कि अब मुझे वो वाले सौ नहीं मिलने वाले, that means अब मैं सिर्फ एक्सपेक्ट ये करूँगा कि नौ सौ मुझे मिलेंगे, तो उस रिसीवेबल को मैं रिड्यूस कर दूंगा यहाँ पे हंड्रेड से, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है जी। यहाँ तक फॉलो करें आप लोग, क्लियर है चीज़ें?
जी सर, क्लियर है।
ओके सही है। अ, वसीम आपको भी ये चीज़ क्लियर हो जाएगी जब आप पिछले लेक्चर्स देख लेंगे, मैं आपको मेक श्योर करता हूँ आज वो आपको सेंड कर दूँ, ठीक है। अभी आपको हो सकता है थोड़ी थोड़ी चीज़ें समझ आ रही हों क्योंकि शुरू वाली चीज़ें हमने देखी नहीं है, ठीक है। A firm keeps an analysed cash book containing discount received and allowed columns. एक कैश बुक एक कंपनी रख रही है जिसमें डिस्काउंट अलाउड भी है, डिस्काउंट रिसीव्ड भी है। At the end of an accounting period discount receive total 525 and discount allowed कितने थे? 326। ये हमारा खर्चा है, दिस इज एक्सपेंस, ये हमारी क्या चीज़ है? इनकम है। जो डिस्काउंट रिसीव्ड होते हैं इनकम होती है, ठीक है। Which of the following correctly shows the treatment of these two totals. अब हमेशा याद रखें जो डिस्काउंट अलाउड होते हैं वो तो मैंने आपको बताया हुआ है कि वो डेबिट होते हैं, क्योंकि बढ़ते हुए डेबिट में, क्यों डेबिट हो रहे हैं? क्योंकि ये खर्चा है, एक्सपेंस है हमारी कंपनी का, ठीक है। लेकिन अगर हम उसी कस्टमर के मुंह से जाएं सप्लायर के पास और हमें डिस्काउंट मिले, रिसीव हो, तो अब ये क्या होगी, हमारी इनकम होगी, ठीक है। तो that means कि डिस्काउंट अलाउड हमेशा डेबिट होता है इंक्रीज के लिए, डिस्काउंट रिसीव्ड हमेशा क्रेडिट होता है। क्रेडिट क्यों होता है? क्योंकि इनकम है। तो इसका बहुत आसान सा ऑप्शन है, देख लेते हैं। डेबिट डिस्काउंट रिसीव्ड, नहीं, डिस्काउंट रिसीव्ड तो क्रेडिट होता है, सही है। डेबिट डिस्काउंट अलाउड 525, क्रेडिट डिस्काउंट रिसीव्ड 326, यही, यही इसका। अच्छा नहीं, ये तो अमाउंट्स गलत हैं, ये भी गलत है, इसका जो सही ऑप्शन है ना, वो ऑप्शन डी है यहाँ पे। डी क्यों है? क्योंकि मैं पहले अमाउंट्स को गलत पढ़ा था। अलाउड कितना है ये देखें, अलाउड है 326 और रिसीव्ड है 525, तो अलाउड यहाँ पे डेबिट हो रहा है और रिसीव्ड कितना है 525, ये क्रेडिट हो रहा है क्योंकि हमारी इनकम है, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। अभी तक वही सिंपल डबल एंट्री हमारी चल रही है। ओके, सही है। अब 1.29 देखते हैं। Return outwards are recorded in which primary entry, prime entry record, मतलब किस बुक ऑफ प्राइम एंट्री में रिटर्न आउटवर्ड्स रिकॉर्ड होते हैं। अब सोचें रिटर्न आउटवर्ड्स क्या चीज़ है। एक तो होता है रिटर्न इनवर्ड्स, ठीक है। रिटर्न इनवर्ड्स को हम क्या कहते हैं, सेल रिटर्न, क्योंकि हम जो बेचेंगे अगर वो चीज़ हमें वापस आएगी, इनवर्ड्स वापस आएगी, तो इसका मतलब वो रिटर्न इनवर्ड्स हैं। यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ कि जो रिटर्न इनवर्ड्स होते हैं वो बेसिकली सेल्स रिटर्न होते हैं, ठीक है, सेल्स रिटर्न, क्योंकि हम जो चीज़ बेच रहे हैं अगर वो वही हमें वापस आ रही है तो ये इनवर्ड आ रही है ना हमें, तो इसीलिए सेल रिटर्न है। अगर रिटर्न आउटवर्ड हो, रिटर्न आउटवर्ड जो कि इस सवाल में लिखा हुआ है, रिटर्न आउटवर्ड्स का मतलब हमने कोई चीज़ खरीदी, हम खुश नहीं है, अब उसको वापस करने जा रहे हैं, तो हमारे हाथ से बाहर जा रही है वो चीज़, ठीक है। तो इसका मतलब रिटर्न आउटवर्ड्स क्या होता है, परचेज रिटर्न, ठीक है। तो यहाँ वो सिंपली पूछा है कि परचेज रिटर्न कहाँ रिकॉर्ड होता है, तो इसका तो आंसर यहीं पे दिया हुआ है सवाल में, option D purchase returns day book, इसमें रिटर्न्स रिकॉर्ड होती हैं, ठीक है, सही है। यहाँ तक क्लियर है जी, कोई इशू तो नहीं है?
क्लियर है सर।
ओके, अच्छा मुझे एक चीज़ बताएं, ये आपने BPP Kit पहले की हुई है या फर्स्ट टाइम कर रहे हैं आप लोग?
फर्स्ट टाइम है सर।
अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए फिर तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ने पहले की होती है वो फिर वो कहते हैं हमने चीज़ पढ़ी हुई है पहले, लेकिन फर्स्ट टाइम आप करें तो आप बहुत अच्छी बात है, नई चीज़ें आप सीख रहे हैं इसमें। ओके, 1.30 करते हैं।
जी।
1.30 में कह रहा है credit notes are sent out, that are sent out are recorded in which prime entry record. अब क्रेडिट नोट्स आपको याद है, कस्टमर सप्लायर को सवाल पूछता है, वो होता है डेबिट नोट। सप्लायर जब वापस जवाब देता है कस्टमर को रिटर्न का, तो उसको हम कहते हैं क्रेडिट नोट, सही है। तो यहाँ पे अगर हम क्रेडिट नोट भेजेंगे, हमारे लिहाज से सोचें तो हम यहाँ पे क्या होंगे, सेलर होंगे ना, क्योंकि सप्लायर वापस भेजा है कस्टमर को कि यस मैं आपके रिटर्न एक्सेप्ट करता हूँ, तो हमारे लिए क्या चीज़ हुई, सेल रिटर्न हुई, ठीक है। तो इसका भी बहुत आसान जवाब है, परचेज रिटर्न नहीं है, ये सेल रिटर्न है। अगर कस्टमर डेबिट नोट रिकॉर्ड करेगा तो वो परचेज रिटर्न में करेगा, क्योंकि उसके लिए परचेज रिटर्न है, लेकिन हम यहाँ पे सेल वापस ले रहे हैं तो इसीलिए हमारा सेल रिटर्न डे बुक में आएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन ए इसका करेक्ट ऑप्शन है।
ठीक है, अब 1.31 which of the following should appear on the credit side of supplier account in the payable ledger. ठीक है, सप्लायर अकाउंट की जो बेसिकली पेबल अकाउंट ये होता है ना, तो इसकी क्रेडिट साइड पे क्या चीज़ आ रही होगी देखते हैं। अब पेबल इंक्रीज इस साइड पे होता है, डिक्रीज जो है इस साइड पे होता है, आपको पता है क्योंकि लाइबिलिटी होती है, सही है। अब ये भी हमने चैप्टर पढ़ना है पेबल रिसीवेबल वाला, बट यहाँ पे एक नज़र देखते हैं क्या क्या चीज़ें आती हैं। ठीक है, मैं ऐसा करता हूँ यहाँ पे बना देता हूँ पेबल अकाउंट। ठीक है, सिंपल पेबल्स अकाउंट है ये, ये हो गया पेबल्स। ठीक है, लाइबिलिटी है ये, तो लाइबिलिटी का ओपनिंग बैलेंस कहाँ आता है, यहाँ पे डेबिट क्रेडिट साइड पे, सॉरी। ठीक है, और क्लोजिंग बैलेंस का आएगा यहाँ पे इसकी ऑपोजिट साइड पे। ठीक है, अब जो परचेजेज हैं वो यहाँ आ रही होंगी क्रेडिट साइड पे, क्योंकि परचेज की एंट्री याद करें क्या होती है, डेबिट परचेज क्रेडिट पेबल। तो पेबल को हम क्रेडिट कर रहे हैं ना यहाँ पे क्योंकि बढ़ रहा है। ठीक है, अब क्योंकि इसकी प्लस साइड ये है, माइनस साइड ये है, ठीक है, तो क्रेडिट पे ये आती हैं। अब डेबिट पे देखते हैं क्या आती हैं। जो पेमेंट्स होती हैं सप्लायर को जो हम कर देते हैं, तो ये हमारी लाइबिलिटी को रिड्यूस कर देगी ना, ख़त्म कर देगी। तो जो पेमेंट्स हो जाती हैं, पेमेंट्स मेड टू सप्लायर, ये डेबिट साइड पे आती हैं। ठीक है, उसके अलावा डिस्काउंट्स जो होते हैं, डिस्काउंट्स भी पेबल को डिक्रीज करते हैं। डिस्काउंट कौन से, रिसीव्ड, अलाउड नहीं, अलाउड जो है वो रिसीवेबल में आते हैं। ठीक है, डिस्काउंट रिसीव्ड हमें मिलेगा ना यहाँ पे क्योंकि हम कस्टमर हैं, तो ये भी डेबिट साइड पे आते हैं। इसके अलावा हमारे पास कॉन्ट्रा एंट्री होती है, ये भी आप आगे चैप्टर पढ़ेंगे वो आपको समझ आ जाएगी, ये यहाँ पे आती है। तो इस तरह की सारी चीज़ें यहाँ पे आ रही होती हैं। ठीक है, तो इसमें से कौन सी चीज़ वो कह रहे हैं कि क्रेडिट साइड पे आएगी, बढ़ेगी कौन सी चीज़। ठीक है, पेमेंट्स मेड नहीं है तो डेबिट पे आती हैं। डिस्काउंट अलाउड, इससे तो कोई ताल्लुक ही नहीं है डिस्काउंट अलाउड का, क्योंकि ये तो सेल्स के वक्त आता है, ये तो परचेजेस है हमारी। डिस्काउंट रिसीव्ड ये तो डेबिट पे आते हैं। ठीक है, तो ये पहले तीन गलत हैं। परचेज इनवॉइसेज रिसीव्ड मतलब कि परचेजेज हमारी, यस परचेज हमारी क्रेडिट साइड पे आती है बिल्कुल, तो ऑप्शन डी हमारी करेक्ट है यहाँ पे। परचेज जो भी आएगी हमें वो क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड होएगी। ठीक है, सही है, ओके। अब ये देख लेते हैं, the balance at first March was two thousand in hand, what was the closing balance at thirty first March. ये भी सिंपल टी अकाउंट का सवाल है। ठीक है, तो following entries appear in cash account in March, तो ये जो अकाउंट है कैश का अकाउंट है, सही है। तो यहाँ पे मैं कैश अकाउंट बना लेता हूँ। कैश आपको पता है हमारा एसेट होता है, नॉर्मल करंट एसेट होता है, तो इसका एडिशन यहाँ पे आ रही है, जो माइनस है वो क्रेडिट साइड पे आ रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे लिखा हुआ है पेमेंट्स बाय कस्टमर्स, तो कस्टमर जो हमें पेमेंट करेंगे पंद्रह हज़ार, वो हमें रिसीव होंगे ना, तो मतलब कि कैश बढ़ेगा उससे हमारा, तो फिफ्टीन थाउजेंड से कैश बढ़ गया। ठीक है, अब अच्छा एक ओपनिंग बैलेंस भी था वो मैंने नहीं लिखा, ये यहाँ भी लिख लेता हूँ मैं।
पंद्रह हज़ार यहाँ लिख लेते हैं। ओपनिंग बैलेंस कितना था? दो हज़ार का, ठीक है, ये भी हो गया। अब रेंट रिसीव्ड, रेंट रिसीव्ड वो भी हमें मिलती है ना, तो इसका मतलब इससे भी कैश बढ़ता है, ठीक है। डेबिट कैश क्रेडिट रेंट ये हम करते हैं, टू फिफ्टी की रेंट रिसीव होगी, ठीक है। फिर इंश्योरेंस पेड, इंश्योरेंस हमने पे किया यहाँ पे, अब इंश्योरेंस पे किया ना तो पे करने से क्या होगा, कैश रिड्यूस होएगा, नीचे होएगा, डेबिट इंश्योरेंस क्रेडिट कैश, ठीक है। फिर ड्राइंग्स, ड्राइंग्स की जो एंट्री होती है, शायद मैंने डे वन पे बताई थी आपको, बट मैं आपको बता देता हूँ फिर से। ड्राइंग्स होती हैं जब भी हम बिजनेस में से अपने लिए कुछ कैश या गुड्स निकाल लेते हैं पर्सनल यूज़ के लिए, ठीक है। तो इसमें जो एंट्री होती है वो होती है डेबिट ड्राइंग्स, कैपिटल को हम नहीं करते क्योंकि डेबिट ड्राइंग स्ट्रेट अवे लिख देते हैं, और क्रेडिट हम क्या करते हैं, कैश, क्योंकि मोस्ट केसेस में कैश ही निकल रही होती है। तो यहाँ से सात सौ का कैश निकलवा रहे हो तो अगेन कैश यहाँ से रिड्यूस हो रही है ना, तो सेवन हंड्रेड से मैं यहाँ पे रिड्यूस कर दूंगा, ठीक है। उसके अलावा कैपिटल पेड इन, अब कैपिटल उसने इन्वेस्ट किया है, इसकी एंट्री क्या होती है, credit capital debit cash, cash यहाँ पे बढ़ता है क्योंकि बिजनेस में पैसा आ रहा है मजीद, ठीक है। तो इसका मतलब कितनी अमाउंट है ये, दो हज़ार, यस दो हज़ार से मज़ीद कैश हमारा इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अब ज़रा इसका बैलेंस ढूंढ लेते हैं, एक second, fifteen thousand plus two plus two nineteen और nineteen two fifty, nineteen thousand two fifty, एक दफ़ा कंफर्म मैं कर लेता हूँ, plus forty two fifty, yes यही आ रहा है, ठीक है। यहाँ भी हम ये लिखेंगे नाइनटीन टू फिफ्टी, और जो क्लोजिंग बैलेंस है जो इसने पूछा था सवाल में वो निकाल लेते हैं, minus seven hundred minus one fifty, अठारह हज़ार चार सौ, अठारह हज़ार चार सौ हमारा क्लोजिंग बैलेंस आ गया, और ये इसका करेक्ट आंसर है option B eighteen thousand four hundred, ठीक है, सही है। अब one point three three, which of the following statements concerning journal entries is correct, ठीक है। अच्छा, हमारी बाय the way class में just I think five minutes रह गए, लिमिट लगती है शायद बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स होना, तो हम कोशिश करते हैं फाइव मिनट्स में एंड करें जितने भी सवाल हो सके, दो तीन, ठीक है। तो अगर मीटिंग अचानक से एंड होगी तो आप समझ जाइएगा कि क्लास हमारी एंड होगी, ठीक है, बट मैं एक दफ़ा साइन ऑफ कर दूंगा एंड में, ठीक है। One point three three, which of the following statements concerning journal entries correct, मतलब कि जो जर्नल एंट्रीज हम डबल एंट्रीज बनाते हैं उसकी कौन सी करेक्ट है। All journal entries are made for routine transactions and as such not be authorise, नहीं, बिल्कुल गलत कह रहे हैं। ये कह रहे हैं कि खुलेआम कोई फ्रॉड करता जाए, डबल एंट्रीज जो मर्जी बनाता जाए, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं होना चाहिए, ऑथराइज नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल गलत कह रहे हैं। हर डबल एंट्री ऑथराइज होनी चाहिए, ठीक है, पहला पार्ट तो ये ठीक कह रहा है रूटीन ट्रांजैक्शंस के लिए होती हैं, लेकिन ऑथराइज बिल्कुल होनी चाहिए, ठीक है। Journal entries are used exclusively for correction of errors, नहीं, बिल्कुल नहीं। एक तरह से लॉ की रिक्वायरमेंट हम कह सकते हैं, फाइनेंशियल अकाउंटिंग की रिक्वायरमेंट है। तो सिर्फ करेक्शन ऑफ एक्सक्लूसिवली का मतलब है सिर्फ उसके लिए, जैसे हम कहते हैं ना डेडिकेटेड है इसको, तो उसके लिए सिर्फ नहीं होती, और भी इसके बहुत काम होते हैं, सही है। The journal is a ledger account in the accounting system of a business. ये लेजर अकाउंट नहीं है, ये बुक ऑफ प्राइम एंट्री है, सही है, ठीक है। तो इसका मतलब ये भी गलत है। तो सिर्फ हमारे पास आखिरी ऑप्शन रह जाती है, all journal entries must have a narrative explanation. I think यही यहाँ पे सही कह रहे हैं, चैट में देखते हैं जी। आज का रिकॉर्ड हो रहा है LECTURE, ठीक है, आज वाला भी मैं आपको भेज दूंगा, डोंट वरी, ठीक है, सही है। तो all journal entries must have a narrative explanation. Narrative explanation होता है कि, अ, जर्नल एंट्री के नीचे आप एक्सप्लेन कर रहे हैं कि ये किस चीज़ की एंट्री है, ठीक है। और यही इसका करेक्ट आंसर है, मैंने चेक भी कर लिया क्योंकि ए बी सी यहाँ पे मेक सेंस नहीं कर रहे, ठीक है। तो हमने तो आसान इसका फॉर्मेट पढ़ना है ना, मतलब फाइनेंशियल अकाउंटिंग में अब ये रिवाज आ गए, जस्ट जर्नल एंट्री पोस्ट होती हैं। लेकिन अगर आप कंपनीज में जाएं, आप आगे जाके काम शुरू करेंगे, एक्सपीरियंस आप शुरू करेंगे ACCA का, तो आप देखेंगे कंपनीज में प्रॉपर जो डबल एंट्रीज होती हैं इसके साथ नैरेटिव भी पोस्ट किया जा रहा होता है, ठीक है, कि वो ये एंट्री किसकी, जैसे debit cash credit sale, being it is a cash sale happen on this date, पूरी उसका नैरेटिव होता है, ठीक है, सही है। अब 1.34 मोस्ट प्रॉब्ली हमारे सवाल यहीं 35 तक हो पाएंगे, ठीक है, फिर 45 तक ये सवाल हैं, तो रिमेनिंग 10 अगर आपके पास टाइम हो तो आप ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है। व्हाट इज ट्रायल बैलेंस, इसका भी अलग से चैप्टर है, लेकिन ट्रायल बैलेंस क्या होता है, एक आपने शायद पहले पढ़ा होगा, एक एरर चेकिंग डिवाइस होती है जो इस तरह की होती है, यहाँ पे सारे अकाउंट हेड्स आते हैं, सेल, परचेज, एसेट, लाइबिलिटी, सारी चीज़ें, और उनके रिस्पेक्टिव बैलेंसेस डेबिट क्रेडिट पे लिखे होते हैं। इन दोनों का जो टोटल होता है ना वो सेम आना चाहिए, यहाँ पे ये इक्वल होना चाहिए, ये ट्रायल बैलेंस होता है, ठीक है। तो list of ledger balances extracted from customer accounts, देखिए लेजर बैलेंसेस तो एक तरह से टी अकाउंट को हम कहते हैं, तो इतनी मैच नहीं कर रही इससे, ठीक है। A list of ledger balances extracted from accounts which helps to ensure that bookkeeping has been accurate. Yes, ये कुछ हद तक सही लग रही है मुझे। सी पढ़ते हैं, accounting document which business must prepare. Must तो हम नहीं कह सकते, कुछ जो है छोटे बिजनेसेस नहीं भी बनाते हैं, ज़रूरी नहीं है, ठीक है। A list of all transactions which have been occurred in a period taken from ledger accounts, ठीक है। अब एक तरह से सारी ट्रांजैक्शन तो नहीं होती इसमें, क्योंकि कुछ ऐसी भी चीज़ें होती हैं जैसे लाइबिलिटी है वो नहीं आती इसके अंदर, ठीक है, डिपेंड करता है सिचुएशन पे। तो आई थिंक इसका जो बी ऑप्शन है सही लग रहा है, a list of ledger balances extracted from accounts which help to ensure that book keeping has been accurate, और ये अकाउंट्स से ही एक्सट्रैक्ट होती है, ठीक है। और 1.34 का आप देखें बी ऑप्शन करेक्ट है।
ठीक है, तो B option is right. Last question जल्दी से देखते हैं ताकि टाइम एंड ना हो जाए। Which of the following statement is correct? Balance on a bank loan account will appear on debit column trial balance. नहीं, डेबिट पे तो नहीं आता। लोन क्या होता है? लाइबिलिटी होती है, सही है, और लोन की जो लाइबिलिटी होती है वो क्रेडिट साइड पे आती है, डेबिट पे कभी नहीं आती, ठीक है। Sale return account balance will appear on credit column of trial balance, नहीं, ये भी गलत है, क्योंकि क्रेडिट पे सेल्स आती हैं, सेल रिटर्न कहाँ आता है? डेबिट पे आता है, सही है। Loan interest paid will appear in debit column, yes, क्योंकि इंटरेस्ट हमारा खर्चा होता है, तो ऑप्शन सी ही इसका मुझे करेक्ट लग रहा है। और परचेज रिटर्न भी डेबिट पे नहीं आती, क्रेडिट पे आती है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है जी, क्लियर है, यहाँ तक कोई इशू तो नहीं है? एवरीथिंग क्लियर?
जी सर।
ओके, चलिए मैं बस क्लास अभी एंड करूँ, ठीक है, टाइम वैसे भी ख़त्म होने लगे।